असलाम लेकुम स्टूडेंट्स वेलकम टू माइ यूट्यूब चैनल ग्रिप और ट्रेक्स विद मी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पहला इकुन को दुपाना मत बुलिएगा आज का लेक्टिर हम क।ष्चन नमबर अवन के पार्ट 4 से स्टार्ट कर रहे हैं रास्ट लेक्टिर में मैंने 3 पार्ट किये थे वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जागा बिसमिल्यार्मान रहीं question है हमारे पास x plus 4 over x minus 2 minus x minus 2 over x plus 4 is equal to 0 x plus 4 over x minus 2 minus x minus 2 over x is equal to यह 4 हमारे पास यहां पर plus हो रहा है दूसरी तरफ जाके क्या हो जाएगा minus हो जाएगा फिर easily हम इसका LCM ले सकते LCM क्या होता है list common factor हमने इस common factor निकालना है यह हमारे पास x into x minus 2 नीचे आजाएगा x into x minus 2 x minus 2 से cancel हो गया बाकि हमारे पास क्या बच्चा है x into x plus 4 दिर्मियार में साइन किसका है minus का x x से cancel हो गया यहां भी हमारे पास बच्चा है x minus 2 और यह भी x minus 2 होगे x minus 2 into x minus 2 x minus 2 का स्केर is equal to minus 4 अब हम इसको क्या कर लेंगे multiply करेंगे x into x x स्केर plus 4 x minus हमारे पास है x minus 2 का whole square open करेंगे x square minus 2 x into 2 plus 2 का whole square divided by x को x से multiply करेंगे x square आजाएगा minus 2 x is equal to minus 4 x square plus 4 x minus x square 2 2s are 4 minus 4 x plus 2 का square 4 x square minus 2 x is equal to minus 4 x square plus 4 x minus को अंदर से multiply करेंगे minus x square minus minus plus 4 x minus plus minus 4 is equal to minus 4 यह x square minus 2 x यहां यहां पर divide हो रहा है दोसी तरफ जाके क्या हो जाएगा multiply x square minus 2 x यह x square plus का है और यह minus का है x square plus का है और minus का है अपसमें हो जाएगे 4 and 4 8 x minus 4 is equal to minus 4 का अंदर multiply करेंगे minus 4 x square minus minus plus 4 to 0 8 x अब हम इसको उठाके दूसी तरफ ले जाते हैं कि यहां पर 0 बच जाएगा 4 x square यहां पर minus हो रहा था इदर आके plus हो गया और यह 8 x plus हो रहा इदर आके minus हो गया यहां पर यह plus a x और minus 4 is equal to 0 हमने यह दोनों वैलिज एक्वल की साइट से उठाके दूसरी साइट पर ले गए और यह इसी साइट पर थी इसलिए इनका साइन नहीं चेंज हुआ और इनका साइन चेंज हुए और इनका साइन चेंज हुए यहां से हम लोग 4 पामल ले लेंगे बाकी x square minus 1 is equal to 0 4 इदे multiply हो रहा है 0 की नीचे जाके डिवाइड हो जाएगा यहां कि 0 की नीचे जो भी चीज डिवाइड होगी वो 0 हो जाती है x square minus 1 is equal to 0 हो जाएगा यहां पर हमारे पास यह x square minus 1 is equal to 0 है यहां पर हमारे पास b is equal to 0 है यहां कि भी की कोई वैल्यू नहीं है और x square minus 1 is equal to 0 यह फॉन सी फॉर्म है प्यावर फॉर्म नेक्स्ट हम करते हैं question number 5 नेक्स पार्ट हमारे पास x plus 3 over x plus 4 minus x minus 5 would x is equal to 1 इसका भी हम लेंगे यहां कि एल्सियम x plus 4 एल्सियम में हमारे पास x plus 4 into x x plus 4 x plus 4 से कट गया यहां पर हमारे पास x बचा वो यहां पर आ जाएगा x किस से multiply होता है x plus 3 से minus x x से cancel हो गया पाकी में रेपस बचा x plus 4 into x minus 5 is equal to 1 x को x से multiply किया x square plus 3 x minus यहां पर हम multiplication करेंगे x को x से multiply करेंगे x square आजेगा एक्स को 5 से minus 5 x 4 plus 4 x plus minus minus 5 for 20 is equal to 1 और यह दिवाइड़े दिवाइड बए x को x से multiply किया x square plus 4 x यहां पर x square plus 3 x minus x square आपियमे से 4 ने काले minus x minus 20 is equal to 1 over x square plus 4 x अब इस माइनस को अंदर मल्टिप्ले कर देंगे X square plus 3X माइनस X square माइनस माइनस प्लस X माइनस माइनस प्लस 20 पुर्ट वन X square plus 4X यहां पे X square plus का और यह X square minus का है यह दुनों cancel हो जाएंगे बाकि 3X और यह 1X है 4X plus 20 is equal to X square plus 4X यहां पे डिवाइड हो रहा है दुसी तरफ जाके multiply हो जाएगा 1 से multiply होके वही answer आएगा हमारे पास X square plus 4X is equal to X square plus 4X अब हम 4X plus 20 को दुसी तरफ ले जाएंगे एक बल के तो इनके sign change हो जाएंगे X square plus 4X था और यह उदर जाके plus का है उदर जाके minus को हो जाएगा 20 भी इदर plus का है दुसी तरफ जाके minus को हो जाएगा is equal to 0 बच जाएगा यह 4X minus का है और यह plus का है दो रहनों cancel हो जाएंगे बाकिया मारे पास बचेगा X square minus 20 is equal to 0 और यह भी प्याओर फॉर्म है प्याओर फॉर्म में क्या आता है बी इस इक्वल टू जीरो आता है और यहां पर बी इस इक्वल टू जीरो है यह मारे पास प्यूर फॉर्म पार्ट नमबर 6 X plus 1 over X plus 2 plus X plus 2 over X plus 3 is equal to 25 over 12 यहां पर X plus 2 और X plus 3 हमारे पास LC में आ जाएगा X plus 2 X plus 2 से cancel हो जाएगा बाकि बचेगा X plus 3 X plus 3 को X plus 1 से क्या करेंगे multiply करेंगे दिरम्यान में plus का sign है plus हाजएगा X plus 3 X plus 3 से cancel हो गया बाकि मारे पास X plus 2 बचा और यह भी X plus 2 है तो X plus 2 का क्या आजएगा square is equal to 25 over 12 X plus 1 into X plus 3 है इसको multiply करेंगे X into X plus 3 plus 1 into X plus 3 पहले X को दोनों से multiply करेंगे फिर 1 को दोनों से multiply करेंगे plus इनका scale ले ले लेंगे scale open कैसे होता है X square plus 2 X into 2 यानिके 2 AB plus 2 का square is equal to 25 over 12 और device में क्या आजएगा इनको multiply करते है X को X से multiply X plus 3 into plus 2 X plus 3 X को अंदर multiply करते है X square plus 3 X plus X plus 3 1 से multiply होके X plus 3 आजएगा यह X square 2 तूजर 4 4 X plus 4 over X square plus 3 X plus 2 X plus 3 तूजर 6 is equal to 25 over 12 यहां भी मारे पास X square है और यह भी X square यह आजएगा 2 X square 3 and 1 4 4 and 4 8 8 X plus 4 plus 3 7 1 over X square 3 plus 2 5 X plus 6 is equal to 25 over 12 यहां भी हम क्या करेंगी cross multiplication इसको इसको इससे multiply करेंगे और इसको इससे 25 इन एक्सकेर प्लस 5 X plus 6 is equal to 12 इट्टू 2 X square प्लस 8 X plus 7 25 का अज़र मुल्टिप्लाय करते है 25 X square plus 25 5,000 125 X plus 150 25 को 6 से multiply करेंगे तो 150 आज़ेगा 12, 2, 0 24 X square 12 को 8 से multiply करेंगे तो 96 X plus 12 12 को 7 से multiply करेंगे तो 84 अब हम यह इस साइट पर लेएंगे 25 X square plus 125 X plus 150 minus 24 X square minus 96 X minus 84 इन सब के साथ plus था और यह तीनों minus के होगे is equal to 0 25 X square में से 24 X square को क्या करना है minus करना है बाकि हमरे परस क्या बचेगा X square 125 X में से 96 X minus करेंगे बाकि बचेगा 29 X 150 में से 84 को minus करेंगे तो यह हमरे परस आजएगा 66 is equal to 0 यहां भी हमारे पास B is equal to 0 नहीं आया लास्ट दुनों के प्योर फॉर्म के थे लेकिन यहां पर B is equal to 29 है तो यह हमारे पास कौन सी फॉर्म आई है standard quadratic equation यहांके standard form standard form question number one के हमने six part कर ली है complete next lecture में निशाला हम लोग factorization करेंगे second part